तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस करा था कि Quadratic equation होता क्या है और कैसे आइडेंटिफाई करें कि कोई भी गिवन इक्वेशन क्वाड्रेटिक है या नहीं है। यानी पहला वाला जो पार्ट है ये हमने डिस्कस कर लिया था पिछले वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा है तो पहले जाके वो वाला वीडियो देख लेंगे, है ना। तो इस वीडियो में हम लोग इसका क्वेश्चन नंबर टू डिस्कस करेंगे जो कि वर्ड प्रॉब्लम है। मतलब यहाँ पे कंडीशंस दिया हुआ है और उसके आधार पे हमें इक्वेशन बनाना है, है ना। तो पहले व्हाइट बोर्ड शेयर कर लेते हैं, ठीक है। अब इसमें जैसे कि इसमें जैसे कि पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि the area of a rectangular plot is 528 metre square, the length of the plot is one more than twice its breadth, we need to find the length and breadth of the plot. मतलब अगर हमें लेंथ और ब्रेथ फाइंड आउट करना हो तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पे हमें ये नहीं कह रहा है कि फाइंड आउट करके बताओ, बस कह रहा है we need to, मतलब बस इक्वेशन बना के छोड़ देना है, है ना। तो एक रेक्टेंगल की बात कर रहा है तो समझने के लिए एक रेक्टेंगल बना लेते हैं। आपको पता ही है रेक्टेंगल में लेंथ होता है और विड्थ होता है। तो मान लेते हैं ये रेक्टेंगल है, तो जो इसका बड़ा वाला साइड होता है उसको लेंथ बोलते हैं, छोटे वाले को ब्रेथ बोलते हैं। तो कह रहा है कि the length of the plot is one more than twice, one more than twice its breadth. यानी कि अगर हम ब्रेथ को एक्स लेट कर लें तो इसका जो लेंथ है वो एक ब्रेथ के टू टाइम्स से एक ज़्यादा है, यानी कि टू एक्स प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ पे लिख भी लेंगे, सेकेंड का फर्स्ट है, let width of rectangle be x metre मान लेते हैं। तो therefore length equal to two x plus one, है ना। एंड एरिया गिवन है यहाँ पे 528 मीटर स्क्वायर, 528 मीटर स्क्वायर। और रेक्टेंगल का एरिया होता क्या है? रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इनटू ब्रेथ, मतलब एल इंटू बी, मतलब L into B equal to क्या होगा, 528, है ना। इसको और सॉल्व करेंगे, लेंथ के प्लेस पे हम क्या लिखेंगे, टू एक्स प्लस वन, और विड्थ के प्लेस पे एक्स। तो two x plus one into x equal to क्या होना चाहिए, 528। सॉल्व कर लेंगे, एक्स इंटू टू एक्स, यहाँ पे एक्स से टू एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर और एक्स इंटू वन क्या होना चाहिए, प्लस में एक्स, और आर एच एस में जो 528 है उसको एल एच एस में ले जाएंगे तो ये होगा 528 इक्वल टू ज़ीरो बन गया QuadraticEquation. यहाँ पे ये नहीं कह रहा है कि लेंथ और ब्रेथ फाइंड आउट करो या फिर इसके डायमेंशंस फाइंड आउट करो, नहीं तो फिर हम इसको सॉल्व भी करते। इस एक्सरसाइज में सॉल्व करना हम लोग नहीं सीखेंगे, वो अगले एक्सरसाइज के लिए है। यहाँ पे बस इक्वेशन बना के छोड़ देंगे, है ना। इसको सॉल्व करने का दो मेथड होता है, एक तो फैक्टराइजेशन मेथड होता है और वैसे तो तीन होता है, एक फैक्टराइजेशन, एक कंप्लीटिंग the square method और एक क्वाड्रेटिक फार्मूला। तो वो सब हम लोग आगे सीखेंगे। अभी बस इतना देखेंगे कि Quadratic Equation बनाते कैसे हैं वर्ड प्रॉब्लम के अंदर, है ना। तो अब चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं इसका क्या है। जो भी चीज़ मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो आपको लिखना है, मैंने पहले भी बता रखा है, लिखना सीखने का सबसे अच्छा तरीका है। तो लिखिए और सीखिए, जो आता है वो खुद से करके देखिए और फिर मिलाइए यहाँ पे, है ना। ये सबसे अच्छा तरीका है पढ़ाई करने का। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू आपको नीचे दिख रहा होगा। यहाँ पे कह रहा है कि the product of two consecutive positive integer is three zero six, we need to find the integers. तो यहाँ पे जो सबसे मेन है ना, ये है कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स। कंसेक्यूटिव का मतलब क्या होता है ये समझिए। जैसे कि टू है तो टू का कंसेक्यूटिव थ्री होगा, थ्री है तो फोर होगा, मतलब एक ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे हम कंसेक्यूटिव इंटीजर्स को क्या करेंगे, x और x plus वन लेट कर लेंगे। मतलब कोई भी दो नंबर जिसमें वन का डिफरेंस हो, जैसे टू थ्री थ्री फोर, अगर हम x लेते हैं तो x plus one होगा। और चूंकि यहाँ पे हमें Quadratic Equation बनाना है तो हमेशा हम जो नहीं पता है उसको x late करते हैं। तो यहाँ पे लेट कर लेंगे, इसमें लिख लेंगे सेकेंड का ये सेकेंड है, let two consecutive, let two consecutive integers be x and x plus 1 respectively. Respectively को मैं यहाँ पे आर ई एस लिख के छोड़ देता हूँ, है ना, रिस्पेक्टिवली। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमने ये तो मान लिया कि इंटीजर्स x और x plus one है। अब आगे कह रहा है कि इसका जो प्रोडक्ट है वो थ्री जीरो सिक्स है, तो हमने जो माना है उसका प्रोडक्ट कर देंगे, यानी कि x into x plus one equal to three zero six. इसको और सॉल्व करेंगे, क्योंकि अभी ये Quadratic Equation जैसा तो लग नहीं रहा। तो जब हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो x into x, x square, फिर x into one plus में x, और आर एच एस में जो थ्री जीरो सिक्स है उसको एल एच एस में ले आएंगे। पहले भी मैंने बताया हुआ है कि आर एच एस को जीरो रखते हैं ये हो गया आपका Quadratic Equation, यही हमें पता करना था। बहुत ही आसान है, कुछ नहीं है, बस छोटा छोटा चीज़ पता होना चाहिए। जैसे कंजिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर पता होना चाहिए यहाँ पे। पिछले वाले क्वेश्चन में आपको ये पता होना चाहिए कि रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, जो कि हम फोर्थ फिफ्थ क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं। तो कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, तीसरा। हम्म, थर्ड जो है वो एज से रिलेटेड क्वेश्चन है। कह रहा है कि Rohan's mother is 26 year older than him. मतलब रोहन की जो माँ है वो रोहन से 26 ईयर ओल्डर है, 26 ईयर बड़ी है। The product of their age is 3 years from now, मतलब अभी से 3 साल के बाद, will be 360। We would like to find Rohan's present age. बस ये कह रहा है वी वुड लाइक टू, ये नहीं कह रहा कि फाइंड करो, बस कह रहा है कि हम उसको फाइंड करना चाहते हैं। तो आपको करना क्या है, बस इक्वेशन बना के छोड़ देना है यहाँ पे। तो <clears throat> लेट कर लेंगे यहाँ पे, let Rohan's and his mother, Rohan's and his mother ages are x year and x plus, चूंकि 26 ईयर ओल्डर है मदर रोहन की, तो x plus 26 year respectively, R E S लिख के छोड़ देते हैं। मान लेते हैं कि जो रोहन है वो एक्स ईयर का है, एक्स कुछ भी हो सकता है, वो 10 साल हो सकता है, 15 हो सकता है, हमें मालूम नहीं है। मालूम नहीं है तो हम एक्स लेट कर रहे हैं। तो अगर रोहन एक्स ईयर का है और रोहन की जो मदर है वो रोहन से 26 ईयर ओल्डर है, मतलब बड़ी है, तो क्या करना होगा, एक्स प्लस 26 करना होगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, अच्छे से समझना है। कह रहा है कि the product of their ages, उनके एज का प्रोडक्ट, लेकिन प्रेजेंट एज नहीं, 3 इयर्स फ्रॉम नाउ, अभी से 3 साल बाद। तो 3 साल बाद क्या होगा, जैसे कि आपका अगर प्रेजेंट एज मान लेते हैं कि 15 साल है, तो 3 साल के बाद आप 18 साल के हो जाएंगे, अगर 16 के हैं तो 19 के हो जाएंगे। करना क्या है, प्लस 3 करना है। तो यहाँ पे प्रेजेंट में रोहन का एज एक्स है, तो 3 साल के बाद क्या होगा, एक्स प्लस 3। और इसकी मदर का जो एज है प्रेजेंट वो एक्स प्लस 26 है, तो 3 साल के बाद क्या होगा, x plus 26 plus 3। और इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो 360 है। कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। प्रेजेंट एज एक्स रोहन का है, प्रेजेंट में उसके मदर का एज x plus twenty six है। क्वेश्चन में कह रहा है कि तीन साल बाद, थ्री इयर्स फ्रॉम now का मतलब तीन साल बाद इन दोनों के एज का जब हम प्रोडक्ट करेंगे तो वो थ्री इंटू थ्री सिक्सटी होगा। तो x plus three into x plus twenty six plus three, इसको अगर हम और लिखना चाहेंगे अच्छे से तो लिखेंगे x plus three into x plus twenty nine equal to three sixty. अब इसको सॉल्व करके Quadratic equation के फॉर्म में ले आएँगे। अगर आप कर सकते हैं तो वीडियो को यहीं पे पॉज करके खुद से ट्राई करना है, फिर वीडियो को आगे बढ़ाना है, और नहीं तो फिर देखना है, है ना, समझना है, लिखना है अच्छे से। मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो x इंटू एक्स क्या होना चाहिए, एक्स स्क्वायर, फिर x इंटू ट्वेंटी नाइन प्लस में twenty nine x, three into x करेंगे तो प्लस में three x, three into twenty nine करेंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पे एट हो जाएगा। तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस टू करेंगे तो eight equal to three sixty. तो एक्स स्क्वायर प्लस में नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व और टू प्लस वन थ्री यानी ये थर्टी टू हो जाएगा, थर्टी टू एक्स, और यहाँ पहले से एट्टी सेवन था, आर एच एस में जो थ्री सिक्सटी है उसको एल एच एस में लाएँगे तो minus three sixty equal to zero. अब अगले स्टेप में बड़ा ही आसान है, बस एक एक करके समझते जाना है। और देखिए आप कितना भी वीडियो देख लें, भरा पड़ा है यूट्यूब पे, ठीक है, तो कहीं से कुछ भी देख लें, बस देखने से कोई फायदा नहीं होने वाला है कि लेट के देख रहे हैं, कहीं भी कि खड़े होके देख रहे हैं। प्रॉपर तरीके से बैठ के देखना है, उसको लिखना है और खुद से कोशिश करना है। पहले तो अच्छे से देखना है, समझना है, और समझ में आ जाए तो खुद से करने की कोशिश करना है, नहीं तो फिर आप देखेंगे फिर भूल जाएँगे। तो लिख लिख करके, समझ करके, प्रैक्टिस करके तब सीखना है ना। तो एक्स स्क्वायर प्लस में thirty two x, eighty seven और माइनस में थ्री सिक्सटी है, एक निगेटिव है एक पॉजिटिव है, मतलब सब्ट्रैक्ट करेंगे और जो आंसर आएगा वो निगेटिव में, चूंकि निगेटिव में बड़ा नंबर है माइनस में, तो जीरो है तो टेन हो गया, टेन में से सेवन तो थ्री, फाइव फिफ्टीन होगा, फिफ्टीन में से एट चला गया तो सेवन और फिर टू, तो टू सेवेंटी थ्री होगा इक्वल टू जीरो। यही आपका Quadratic equation है। अगर यहाँ पे सॉल्व करने के लिए ये कह देता कि रोहन का और उसकी मदर का एज फाइंड आउट करो, जो कि आगे के एक्सरसाइजेज में हमें करना है, तो इसको सॉल्व करते। तो सॉल्व करना हम लोग नेक्स्ट एक्सरसाइज में सीखेंगे। तीन मेथड है, तीनों मेथड से सीखेंगे। अब अगला सवाल देखते हैं।
तीसरा था, फोर्थ देखते हैं। फोर्थ जो है वो स्पीड से रिलेटेड क्वेश्चन है। A train travels a distance of 480 kilometre at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometer per hour less, then it would have taken 3 hour more to cover the same distance. We need to find the speed of the train. समझिए इसको, डिस्टेंस 480 है और कह रहा है कि अगर स्पीड 8 किलोमीटर पर आवर कम होता, मतलब अभी जो स्पीड है उससे 8 किलोमीटर पर आवर कम होता तो तीन घंटे ज़्यादा समय लगते उस डिस्टेंस को कवर करने में। सिंपल सी बात है, जिसका स्पीड ज़्यादा होगा वो कम समय में कहीं भी पहुंचेगा। जैसे आपको 10 किलोमीटर जाना है, कोई बाइक से जा रहा है और कोई साइकिल से जा रहा है, तो बाइक वाला बाइक बाइक वाले का अगर स्पीड ज़्यादा है तो वो पहले पहुंचेगा, चूँकि उस, उसका स्पीड ज़्यादा है। तो समय का यहाँ पे अंतर हो जाएगा, बाइक वाले को कम समय लगेगा, साइकिल वाले को ज़्यादा, है ना। तो समझते हैं इसको। इसके लिए सबसे पहले तो पता होना चाहिए स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस बाय टाइम। में से ज़्यादातर को पता भी होगा ये, speed equal to distance upon time. तो स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस बाय स्पीड होगा, है ना। मतलब अगर हमें टाइम निकालना हो तो डिस्टेंस बाय स्पीड होगा। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसमें फाइंड आउट करने के लिए कह रहा है ट्रेन का स्पीड, we need to कह रहा है, ये नहीं कह रहा है फाइंड द स्पीड, बस कह रहा है we need, है ना। इसलिए बस इक्वेशन बना के छोड़ देंगे। तो यहाँ पे लेट कर लेते हैं, let speed of train be x kilometre per hour, ये मान लेते हैं, है ना। तो अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अगर x kilometre per hour train का स्पीड है तो 480 किलोमीटर 480 किलोमीटर कवर करने में ट्रेन को जो समय लगेगा वो कैसे निकलेगा, 480 अपॉन एक्स। चूंकि डिस्टेंस में जब हम स्पीड से डिवाइड करते हैं तो समय मिलता है। तो ये जो 480 बाय एक्स है ये x के वैल्यू पे डिपेंड करता है। x का वैल्यू अगर मान लेते हैं 15 है तो उसमें 15 से डिवाइड करेंगे, 20 है तो 20 से डिवाइड करेंगे, है ना। तब जाके हमें पता चलेगा कितना समय है, लेकिन वो हमें पता नहीं है तो बस इसी फॉर्म में लिख के छोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पे जो 480 बाय एक्स लिखा हुआ है ना, ये समय है, टाइम है, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। लेकिन इसमें कह रहा है कि अगर स्पीड x माइनस एट होता है, यानी जो अभी है उससे 8 किलोमीटर पर आवर कम, कम का मतलब क्या होता है माइनस, तो इन दोनों टाइम का डिफरेंस, ये भी टाइम है और ये भी टाइम है, ये टाइम ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना स्पीड कम है। X माइनस एट का मतलब क्या हो गया? कम हो गया ना, स्पीड कम है, तो ये समय ज़्यादा है और ये समय कम है। तो कितना समय ज़्यादा देना होगा? थ्री आवर का, तीन घंटे ज़्यादा समय लगेंगे, तो इक्वल टू क्या होगा? थ्री। यानी प्रेजेंट में जो समय लग रहा है और अगर एट किलोमीटर पर आवर कम होता, इन दोनों का जो अंतर है, डिफरेंस है, वो थ्री का है। तो ये कंडीशन था, उसको हमने यहाँ पे लिख दिया। इसको फिर से समझते हैं। 480 टोटल डिस्टेंस है, स्पीड हमने एक्सलेट करा है, है ना। तो जो टाइम लगेगा अगर x kilometre per hour की स्पीड से हम चलते हैं तो हमें 480 बाई एक्स आवर का टाइम लगेगा, है ना। ये अभी हमें पता नहीं है तो इसी फॉर्म में रहने देंगे। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि अगर 8 किलोमीटर पर आवर कम होता, यानी x minus eight, तो सेम डिस्टेंस कवर करने में हमें तीन घंटे ज़्यादा समय लगते। मतलब इस समय में से इस समय को माइनस करेंगे तो थ्री के बराबर होना चाहिए। अब इसी को सॉल्व करके QuadraticEquation बना लेंगे। तो सबसे पहले तो हम एलसीएम लेंगे डिनोमिनेटर का। एलसीएम का सीधा फंडा है कि अलग, अगर अलग अलग नंबर लिखा हुआ है तो उसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, यानी x into x minus eight. ज़्यादा सोचना नहीं है इसमें, क्योंकि यहाँ पे कोई कांस्टेंट नंबर है नहीं कि उसका हम एलसीएम निकालें। यहाँ पे x minus eight है और x है तो सीधा प्रोडक्ट कर दीजिए। अब 480 में यहाँ जो x है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, चूंकि 480 अपॉन x minus eight है। जब आप x minus eight से यहाँ पे डिवाइड कीजिएगा तो x minus eight से x minus minus eight cancel, बचा x, x से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर माइनस का साइन, यहाँ पे 480 इंटू एक्स से डिवाइड करेंगे तो x से x cancel, बचा x minus eight. ये सब तो आपको पता होना चाहिए, बेसिक चीज़ है ये सब, इक्वल टू थ्री। इसको और सॉल्व करेंगे, 480x माइनस में 480x और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, एट जीरो जा, सॉरी जीरो होगा, एट जीरो जा जीरो, फिर एट एट जा सिक्सटी फोर, फोर हैंड में सिक्स, एट फोर जा थर्टी टू, तो थर्टी एट होगा, थ्री एट फोर जीरो, और नीचे एक्स स्क्वायर माइनस में eight x, x into x करेंगे तो एक्स स्क्वायर और एक्स इंटू माइनस एट करेंगे तो माइनस एट एक्स। ऊपर फोर एट्टी एक्स से four eighty x cancel, R H S में थ्री है तो वो लिख लेंगे। मतलब इसको तब तक सॉल्व करेंगे जब तक कि स्टैंडर्ड फॉर्म में ना आ जाए। अब यहाँ पे थ्री एट फोर जीरो ऊपर तो कैंसिल ही हो गया ना दो टर्म ये दोनों, फिर थ्री है यहाँ पे तो थ्री से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, three into x square minus में एट एक्स। इसको और ज़्यादा सॉल्व करेंगे, three eight four zero, three into x square क्या होना चाहिए, थ्री एक्स स्क्वायर, और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर एक्स, है ना।
अब जो एल एच एस में जो थ्री एट फोर ज़ीरो लिखा हुआ है उसको आर एच एस में ले जाएंगे तो यहाँ पे जीरो हो जाना चाहिए, क्योंकि इन सबको लाएंगे तो ये पहला वाला टर्म निगेटिव होगा तो अच्छा नहीं लगेगा। करने के लिए तो वो भी कर सकते हैं, इसको इधर ला सकते हैं, लेकिन कोशिश करेंगे पहला टर्म पॉजिटिव हो। अब इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जीरो को आर एच एस में और बाकी सबको एल एच एस में, ठीक है। क्योंकि अगर ए इक्वल टू बी हो तो आप बी इक्वल टू ए भी लिख सकते हैं, है ना। तो यही रिक्वायर्ड इक्वेशन है। अब इसमें एक चीज़ और है कि कॉमन हम ले सकते हैं, सब में थ्री कॉमन है, तो ये भी देखना ज़रूरी होता है। तो थ्री कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर एक्स स्क्वायर ट्वेंटी फोर है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है, तो यहाँ पे एट एक्स, फिर माइनस में थ्री वन जा थ्री, फिर थ्री टू जा सिक्स, लेफ्ट विथ टू, तो थ्री एट जा, फिर जीरो। तो आपका जो रिक्वायर्ड इक्वेशन होगा, ये जो थ्री है ना मल्टीप्लिकेशन में, उसको आर एच एस में ले जाएंगे तो जीरो से डिवाइड होके ख़त्म हो जाएगा। तो बचा क्या, एक्स स्क्वायर माइनस में eight x minus one two eight zero equal to zero. यही हमारा रिक्वायर्ड इक्वेशन है। इसे भी सॉल्व करने के लिए नहीं कहा गया है, आगे जब ये क्वेश्चन मिलेगा तो हमसे कहा जाएगा कि speed of train find out करो, तो वो हम लोग सीखेंगे कि एक्स का वैल्यू कैसे निकालते हैं। एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो स्पीड अपने आप पता चल जाएगा। तो ये था आपका एक्सरसाइज 4.1 का लास्ट क्वेश्चन। आगे जो है solution of a quadratic equation by factorization method. Factorization method से हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे कि एक्स की वैल्यू कैसे निकालनी है। कोशिश कर रहे हैं कि अभी छोटा-छोटा वीडियो ही बने, ज़्यादा लेंदी ना हो। फिर धीरे-धीरे अपना वीडियो का लेंथ बढ़ाएंगे, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन एक ही वीडियो में आ जाए, है ना। तो ये था आपका एक्सरसाइज 4.1, इसे अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। फिर हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे, ये पार्ट टू है वीडियो का Quadratic Equation का, पार्ट वन इससे पहले वाला है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो जाके पहले देख लीजिए। ये पार्ट टू था, इसके बाद पार्ट थ्री बनाएंगे और फिर आगे जो जैसा होगा वो हम आपको बताएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।